Hello friends, welcome to your smart news channel. Your smart news channel में आज आपका यहाँ पे स्वागत है। इसी के साथ बड़ी खबर निकल के आ रही है स्पेशल ट्रेनों को लेकर। तो इस अपडेट को हम पूरा विस्तार से देखने वाले हैं, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें। उत्तर प्रदेश से मोतिहारी के लिए स्पेशल ट्रेन की शुरुआत हो रही है। बीते रविवार के दिन केंद्रीय मंत्री राम राधा मोहन सिंह मोतिहारी से बापूधाम और Motihari Ayodhya cantt express train से पहुंचे थे। इस ट्रैक की शुरुआत रविवार को केंद्रीय मंत्री के द्वारा की गई है और इस स्पेशल ट्रेन मोतिहारी से अयोध्या के लिए अब शुरू की गई है। बताया जा रहा है कि यह ट्रेन प्रत्येक शनिवार को अयोध्या कैंट से चलेगी और रविवार के दिन अयोध्या पहुंचेगी। यह हर शनिवार की रात 11 बजे चला कर चला करेगी और अगली सुबह मोतिहारी पहुंचेगी। इस स्पेशल ट्रेन के शुरू होने से बिहार और उत्तर प्रदेश के लोगों को आवागमन में काफ़ी सुविधाएं होंगी। इसके साथ ही अयोध्या जाने वाले श्रद्धालुओं को भी आसानी होगी। केंद्रीय मंत्री ने इसके लिए रेल मंत्री और प्रधान नरेंद्र मोदी के शुक्रिया भी अदा किया है। बिहार से रविवार को देखा जाए सुबह राधा मोहन सिंह लगभग हजार लोगों के साथ मोतिहारी से अयोध्या पहुंचे थे और जहां पर अयोध्या के विधायक वेद प्रकाश गुप्ता के द्वारा उनका स्वागत किया गया था। इसके साथ ही पहुंचे हजार लोगों ने हनुमानगढ़ी राम जन्मभूमि के दर्शन और पूजा अर्चना किया। सूर्यदेव की आराधना कर आरती की ओर और अयोध्या से मोतिहारी के लिए रात को 11 बजे ट्रेन की वापसी पहुंची गई थी। तो इस प्रकार देखा जाए और भी स्पेशल ट्रेनों की शुरुआत हो रही है आम जनता के राहत को लेके। कोई और भी अपडेट मिलेगी हम आप तक जरूर पहुंचाएं।